दोस्तों, भारत सरकार के जितने भी गवर्नमेंट बैंक्स हैं उसमें क्लर्कों की भर्ती के लिए एक बहुत अच्छी वैकेंसी आई है, जिसकी चर्चा इस वीडियो के माध्यम से हम लोग करेंगे। क्या एलिजिबिलिटी है, पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन क्या होगा, अपॉइंटमेंट कब तक होगा, सारा कुछ इस एडवर्टीजमेंट के माध्यम से हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को उन लोगों तक जरूर पहुंचाने का कष्ट करें जो लोग जॉब के सर्च में हैं और लोगों को कहां वैकेंसीज आ रही हैं इसकी भी जानकारी नहीं होती। इस कारण से हम सबसे पहले आपके लिए सूचना लेकर के आते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि क्लर्क्स का जो अपॉइंटमेंट होना है उसकी वैकेंसी पोजीशन क्या है। सबसे पहले देखिए, आंध्र प्रदेश से शुरू करते हैं। कुल 77 सीटें हैं। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में कुल 6 सीटें हैं। असम में कुल 77 सीट्स हैं। बिहार में Bank Clerk की कुल 210 पोस्ट हैं। चंडीगढ़ में कुल 6 सीट्स हैं। छत्तीसगढ़ की बात करें तो 84 सीट्स हैं। दादर नगर हवेली और दमन दीव की बात करते हैं, वहां पर में 8 पोस्ट हैं। दिल्ली में 234 सीट्स हैं। गोवा में 36 सीट्स हैं। गुजरात में 239 सीट्स हैं। हरियाणा में 174 सीट्स हैं। हिमाचल प्रदेश में कुल 81 सीट्स हैं। जम्मू कश्मीर में 14 सीट्स हैं। झारखंड की बात करें तो झारखंड में कुल 52 सीट हैं। कर्नाटक में 88 सीट्स हैं। केरला की बात करें तो केरला में 52 सीट्स हैं। लद्दाख में कोई वैकेंसी नहीं है। लक्षद्वीप में भी कोई वैकेंसी नहीं है। मध्य प्रदेश में 393 सीट्स की वैकेंसी है। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा 527 सीट्स की वैकेंसी है। मणिपुर में 10 वैकेंसी है। मेघालय में एक वैकेंसी है। मिजोरम में भी एक वैकेंसी है। नागालैंड में 3 सीटों की वैकेंसी है। उड़ीसा में 57 पोस्ट खाली हैं जिस पर रिक्रूटमेंट होना है। पुदुचेरी की बात करें तो वहां कोई वैकेंसी नहीं है। पंजाब में 321 सीट्स हैं जहां पर में रिक्रूटमेंट होना है। राजस्थान में 169 सीट्स हैं। सिक्किम में कोई सीट खाली नहीं है, लेकिन तमिलनाडु में 142 सीट्स हैं। तेलंगाना में 27 सीट्स हैं। त्रिपुरा में 15 सीट्स हैं। उत्तर प्रदेश में 674 सबसे ज्यादा सीटें यहाँ पर हैं। उत्तराखंड में 26 सीट्स हैं और वेस्ट बंगाल की बात करें तो वेस्ट बंगाल में कुल 241 सीट्स हैं। तो क्लर्क की भर्ती के लिए विभिन्न राज्यों में जो वैकेंसी की स्थिति है वो मैंने आपको बता दी। अब इसकी जो क्राइटेरियाज हैं उनको भी हम जरा देख लें। सबसे पहले टेंटेटिव शेड्यूल की बात कर लेते हैं। तो देखिए, 1 जुलाई से फॉर्म भरा जाना शुरू हो चुका है और 21/7/2023 तक फॉर्म भरने का लास्ट डेट है और फॉर्म आपको ऑनलाइन ही भरना है। फी देने की अंतिम जो डेट है वो भी 21/7/2023 ही है, यानी कि आपका जो फॉर्म भरने की प्रक्रिया है वो 21/7 को खत्म हो जाती है। इसका जो एग्जाम है वो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन देखिए ऑनलाइन होगा और ये अगस्त या सितंबर के महीने में होगा। उसके बाद इसका रिजल्ट निकलेगा और फिर जो मेन ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा वो अक्टूबर 2023 में होगा। कोई इंटरव्यू नहीं होगा और प्रोविजनल अलॉटमेंट यानी कि आपकी अपॉइंटमेंट अप्रैल 2004 में कर दी जाएगी। और मैं आपको बताऊं कि बैंकों की स्थिति ऐसी होती है कि अपॉइंटमेंट तुरंत ये दे देते हैं अपने स्टाफ को। तो अब बात कर लेते हैं कि लास्ट डेट तो हमें पता लग गया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसकी क्या है। तो सबसे पहले एज की बात करते हैं। देखिए, एज की काउंटिंग आपकी एक सात दो हजार तेईस, एक जुलाई दो हजार तेईस को होगी। आपकी उम्र मिनिमम 20 साल की होनी चाहिए और अधिकतम आपकी उम्र 28 साल की होनी चाहिए। इसका मतलब यह हुआ कि आपका जो जन्म है वो 2 जुलाई उन्नीस सौ पचानवे, सेकेंड जुलाई 1995 से पहले नहीं होना चाहिए और 1 जुलाई 2003 के बाद नहीं होना चाहिए। तो ये जो दोनों डेट्स दिए हुए हैं इसके बीच में आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, between zero two zero seven one nine nine five and zero one zero seven two thousand three. ये एज क्राइटेरिया है। अब ऐसा नहीं है कि ये कोई फाइनल एज है 28 इयर्स, बहुत सारी कैटेगरीज के लिए इन्होंने एज में रिलैक्सेशन भी दिया है। जैसे schedule caste schedule tribes candidate अगर हैं आप तो 5 साल की छूट है आपके लिए। ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में अगर आते हैं, आप आते हैं तो आपके लिए 3 साल की छूट है। और जो दिव्यांग हैं, जो बेंचमार्क डिसेबिलिटीज के कैंडिडेट्स होते हैं, उनके लिए 10 साल की छूट है। एक्स सर्विसमैन वालों के लिए भी पूरे सर्विस पीरियड के अलावा प्लस 3 इयर्स की छूट है। इसके साथ ही जो विडो हैं या डाइवोर्स्ड वुमेन हैं उनके लिए 35 इयर्स का छूट है जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। 38 इयर्स तक का मैक्सिमम एज रखा गया है ओबीसी के लिए और 40 इयर्स तक का एज रखा गया है एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए। और 1984 राइट्स में जो लोग अफेक्टेड हुए थे उन लोगों को 5 साल की छूट दी गई है। तो आप अपनी कैटेगरी देख सकते हैं और उसके हिसाब से तय कर सकते हैं कि आपको कितनी छूट मिलेगी एज क्राइटेरिया में।
ये तो एज की बात हो गई। अब चलिए हम देख लें सीधे सीधे कि इन पोस्टों के लिए हमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। तो ये देखिए, एज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जो काउंटिंग होगी वो 21 सात 2023 जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, उस डेट को की जाएगी। और उस दिन आपके पास डिग्री की कोई भी डिग्री होनी चाहिए, BA, BSc, BCom, BCA, BBA, इस तरह की कोई भी डिग्री किसी भी डिसिप्लिन में हो, आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात यह है कि एक इंपॉर्टेंट बात इन्होंने ये कही कि candidate must possess valid marksheet and degree certificate, जिसमें ये क्लियर कट लिखा होगा कि वह एक ग्रेजुएट है। और इसके साथ साथ अगर आपको कंप्यूटर लिटरेसी आती है तो कंप्यूटर लिटरेसी है, कंप्यूटर की जानकारी है, तो ये आपके लिए एक एडेड एडवांटेज की तरह काम करेगा। तो ये क्वालिफिकेशन हो गई। अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फीस और इंटीमेशन चार्ज की। तो देखिए, ये जो है एप्लीकेशन फी की अगर हम बात करें तो दो फीस रखी गई है, एक रुपीज वन सेवेंटी फाइव जो कि S C, S T, P W D और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स के लिए है और ये इंक्लूडिंग जीएसटी है, आपको इसके ऊपर कुछ नहीं देना। और जो जनरल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए आठ सौ पचास रुपए की फीस है, including GST for all other candidates. तो ये अच्छी तरह से देख लीजिएगा, अगर आप एस सी, एस टी, दिव्यांग या फिर एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं तो आपके लिए सिर्फ एक सौ पचहत्तर रुपए की फीस है, और यदि आप दूसरे किसी कैटेगरी में पढ़ते हैं तो आपके लिए आठ सौ पचास रुपए की फीस है। दोस्तों, ये लगभग पैंसठ पेज का सर्कुलर है और इस सर्कुलर के इंपॉर्टेंट चीजों को तो हम अभी डिस्कस कर ही रहे हैं। यदि आप इस सर्कुलर का पीडीएफ चाहते हैं तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखना होगा, वहाँ आपको हमारे Telegram Group का एक लिंक मिलेगा, उसके ऊपर क्लिक करिए, Telegram Group का मेंबर बन जाइए और वहाँ आपको ये पीडीएफ देखने को मिल जाएगा और उस पीडीएफ में हर डिटेल आप देख सकते हैं। वहीं पर आपको इसका ऑनलाइन जो लिंक है अप्लाई करने के लिए वो भी मिल जाएगा और वहाँ से आप सीधे अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं स्ट्रक्चर ऑफ एग्जामिनेशन का। ये देखिए, मैंने आपको बताया था दो स्टेज में एग्जाम होगा। पहला होगा प्रिलिमिनरी एग्जाम और प्रिलिमिनरी एग्जाम में आपको देखिए इंग्लिश लैंग्वेज में कुल थर्टी मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा, न्यूमेरिकल एबिलिटी में थर्टी फाइव मार्क्स का होगा, रीजनिंग एबिलिटी थर्टी फाइव मार्क्स का होगा और ये इस तरह से हंड्रेड मार्क्स बनते हैं। खास बात यह है कि ये पूरे एक घंटे का पेपर होगा और तीनों ही सेक्शन इंग्लिश, न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग एबिलिटी, तीनों ही सेक्शन के तीस, पैंतीस और पैंतीस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए आपको सिर्फ बीस, बीस और बीस मिनट का समय लगेगा। इसलिए आपकी स्पीड काफी अच्छी होनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और जब आप प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में पास हो जाते हैं तो फिर आपका मेन एग्जाम होगा और मेन एग्जाम देखिए इसमें जनरल और फाइनेंशियल अवेयरनेस जिसमें कि फिफ्टी मार्क्स का क्वेश्चन होगा, और आपको इसके लिए 35 मिनट्स का समय मिलेगा। जनरल इंग्लिश के लिए आपको 40 मार्क्स का क्वेश्चन मिलेगा और 35 मिनट का समय मिलेगा। रीजनिंग एबिलिटी और कंप्यूटर एप्टीट्यूड को हल करने के लिए आपको 60 मार्क्स का क्वेश्चन होगा, जो कि क्वेश्चन नंबर 50 होगा, 50 नंबर का क्वेश्चन और मार्क्स उसके होंगे 60 और समय आपको मिलेगा इसके लिए 45 मिनट, क्योंकि ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा। और इसके अलावा जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है, मैथ्स जिसको हम लोग कहते हैं, उसमें 50 मार्क्स का क्वेश्चन होगा और इसके लिए आपको 45 मिनट्स का समय मिलेगा। तो इस तरह से टोटल 200 मार्क्स का क्वेश्चन होगा, 190 क्वेश्चंस होंगे और इसको सॉल्व करने के लिए आपके पास 160 मिनट का समय होगा। अब यहाँ पर बहुत सारी चीजें इन्होंने दे रखी हैं कि कौन-कौन सी छूट आपको मिल सकती है और किस तरह से आपको फॉर्म वगैरह भरना है, जो आप पीडीएफ में देख पाएंगे। तो आपको ये देखना बहुत जरूरी है कि ये जो वैकेंसी है ये institute of banking personnel selection, जिसको हम लोग IBPS कहते हैं, वहां से निकली है। ये देखिए common recruitment process for recruitment of clerks लिखा हुआ है फॉर 202425। वेबसाइट अगर आप चेक करना चाहते हैं तो www.ibps.in पर जाइए और कोई भी आपके पास क्वेरी है तो उसको जानने के लिए cgrs.ibps.in पर में जा सकते हैं। और अगर आप कमेंट बॉक्स में भी लिखेंगे आपकी अगर कोई क्वेरी है तो हम भी आपके प्रश्नों का जवाब दे पाएंगे। तो इस फॉर्म को भर लीजिए और अपने एग्जाम की तैयारी शुरू कर लीजिए। All the best.